बच्चो आज मैं आपको इंग्लिश एक्टिविटी बुक से पढ़ा रही हूँ और आपको उपन करना है पेज नंबर 93 ठीक है बिटा पेज नंबर 93 पे दे रखा है लेटर वी ठीक है पहली की क्लास में मैंने आपको बताया था वी फॉर होता है वैन ठीक है देखे वी फॉ होता है वाइलिन वी फॉर होता है वल्चर और वी फॉर होता है वेजिटेबल ठीक है बिटा अब सबसे पहले मैं आपको कलरिंग पार्ट बताती हूं आपको कलर करने के लिए क्राउन कलर्स का यूज करना है ठीक है कोई भी बच्चा स्केच कलर्स को नहीं यूज करेगा देखिए, वॉयलिन में हम फिल करेंगे डाप ब्राउन कलर, ठीक है, उसके बाद वल्चर में आईए, वल्चर में भी आपको डाप ब्राउन कलर फिल करना है, ठीक है, उसके बाद वेजिटेबल्स दे हुई है, सबसे पहले आप पंपकिन में पीच कलर करेंगे, ठीक है, उसके बाद ब्रिंजल दे रखा है, ब्रिंजल में आप वॉयलेट कलर करेंगे, ठीक है, उसके जो ऊपर का पोर्शन है, उसमें ग्रीन कलर, उसके बाद यहाँ पे चिलीज दे रखी है, उनमें भी ग्रीन कलर, उसके बाद बॉटल गार्ड है, उसमें लाइट ग्रीन कलर, और यह जो कॉली फलार की बाहत की लीज़ है, इनमें भी लाइट ग्रीन कलर, ठ और उसके बाद पटैटो में लाइट ब्राउन कलर है फिर टमेटो है टमेटो में रेट कलर है ठीक है और यह जो कॉलिफलार दी हुई है इसमें लाइट है ठीक है इस तरीके से आपको यह कल्रिंग पार्ट कम्प्लीट करना है अब हम रेटन पार्ट पे आते हैं देखिए जो डॉट्स दिये हुए हैं उनको आपको इस तरीके से जॉइन करके लेटर वी बनाना है इस तरह से ठीक है यह नीचे की लाइन्स में आपको होमवक में कम्प्लीट करना है थाइंक्यू सो मच इस तरह सो अॉइन्स